Hello students, this is Neeraj Gupta. इस वीडियो में हम कंपनी की जो बेसिक इंफॉर्मेशंस हैं, जैसे कंपनी का एड्रेस हो गया, कंपनी का मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गई, इस तरह के किसी बेसिक इंफॉर्मेशन में अगर चेंज करना हो, यानी कि कंपनी की इंफॉर्मेशन को ऑल्टर करना हो, तो वो कैसे करते हैं इसको सीखेंगे। लास्ट में एक छोटी सी है कमांड कि कंपनी अगर रेयर होता होगा, लेकिन कंपनी सपोज हमें डिलीट करनी है, शुरू से हम क्रिएट करना चाहते हैं या किसी भी रीज़न से एज एन अकाउंटेंट सपोज हमारे पास मल्टीपल कंपनीज और अब किसी का काम चला गया, हम बैकअप नहीं रखना चाह रहे फिलहाल, या उसको अपने मेन्यू में नहीं रखना चाह रहे, तो हम कंपनी को डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये दोनों option, how to alter a company and how to delete a company, इस वीडियो में हम सीखेंगे। सबसे पहले हम ले रहे हैं हाउ टू ऑल्टर। तो इसके अंदर आपको जैसे आप स्क्रीन पे Tally में एंटर करेंगे, अभी मैं करके दिखाऊंगा, तो आप रेलेवेंट कंपनी को सेलेक्ट करेंगे और जैसा हमेशा होता है कंपनी की बेसिक इन्फॉर्मेशन को यूज़ करने के लिए, जैसा पिछली वीडियो में भी बताया, ऑल्ट एफ थ्री को यूज़ करते हैं और फिर हम ऑल्टर के ऑप्शन पे जाएंगे तो हमारा काम बन जाएगा। उसके बाद आप समझेंगे कि बिल्कुल एक तरह से वो ऑटोमेटिक प्रोसेस करेगा। तो जो याद रखना है वो क्या कि पहले कंपनी को सेलेक्ट करें, फिर ऑल्ट एफ थ्री तो चाहिए चाहिए कंपनी की डिटेल्स के लिए, फिर ऑल्टर ऑप्शन, ऑब्वियसली हम ऑल्टर करना चाहते हैं तो ऑल्टर ऑप्शन पे जाएंगे। Let's start. अब जैसे सपोज ये हमारे सामने है सेलेक्ट कंपनी। अब मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए आपके असाइनमेंट में कौन सी कंपनी को कहा है चेंज करने के लिए, आप देखेंगे से for example X Y Z enterprises. Okay, तो मैंने इसके अंदर कुछ चेंज सपोज आपको सजेस्ट किया, यहां तक पहुंच गए। अब हमें पूरी इंफॉर्मेशन के लिए ये F three, alt F three मैंने पहले भी बताया था, वहां पर भी मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ है, ऑल्ट एफ थ्री ये मेन होता है कंपनी की बेसिक इन्फो पे पहुंचने के लिए, या फिर आप वर्टिकल बटन बार से इसको क्लिक कर सकते हैं, ऑल्ट एफ थ्री, ये इसको मैंने क्लिक किया। अभी मुझे करना है ऑल्टर। ऑल्टर मैंने क्लिक किया तो मेरे को वो कंपनी दिखेगी जिसको मुझे ऑल्टर करना है। सिंपल है, मैंने इसको क्लिक किया तो अब मेरे सामने ये इन्फॉर्मेशन आ गई, मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। It is so simple. अब जैसे मैंने इसमें आपको ये कहा कि इसका एड्रेस चेंज करो, अगर आपने असाइनमेंट ध्यान से देखा हो तो मैंने यहाँ पे आपको बोला कि आप इसका चेंज करो एड्रेस, इसको 230 दीपाली की जगह 320 दीपाली करो। ये एरर भी हो सकता है या हो सकता है कंपनी जो है वो शिफ्ट कर गई हो। तो अभी मैं इसको एंटर करके वहां पर पहुंचा, अब मैं इसको दोबारा से टाइप कर सकता हूं। Now it is 320 Dipali Pitampura Delhi, हो गया। पिन कोड में कोई चेंज नहीं है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स। अब आप देखेंगे मोबाइल नंबर भी मैंने चेंज किया है, तो it is nine two double six double six four nine four nine, ये मैंने मोबाइल नंबर लिया। बस इतना ही है। बाकी जब डेटा सेम है तो एंटर करते जाइए आप, और लास्ट में ये कहेगा एक्सेप्ट, तो आपने सिंपल इसको एक्सेप्ट करना है, हो गया। अब अगर मैं एक बार और इसको प्रेस करके देखूं एंटर, देन आप देख सकते हो कि यस, मेरा मोबाइल नंबर अब बदला हुआ है और जो इन्फॉर्मेशन मैंने चेंज की थी एड्रेस की, वो आप देख सकते हैं अब वो भी बदल गई है। Now it is 320 Dipali, जबकि पहले पुरानी इन्फॉर्मेशन जो है वो 230 दीपाली थी, ठीक है ना। तो दैट मीन्स मेरा काम हो गया, जो मैंने इसमें चेंजेस करने थे वो हो गए, राइट।
चलिए अब नेक्स्ट है हमारा जो स्टडी करना है वो है कि किसी भी कंपनी को डिलीट कैसे करते हैं। अगेन वही ऑल्ट एफ थ्री ऑप्शन हमारे पास, मैंने कहा ना कंपनी की बेसिक इन्फो में अगर हमें वर्किंग करनी है तो ऑल्ट एफ थ्री के ऑप्शन हमें यूज़ करनी है। ये कुछ चीज़ें प्रैक्टिस से याद भी होने लगती हैं। खैर, दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात कि डिलीट करने के लिए भी हम पहले ऑल्टर ऑप्शन पे जाएंगे। डिलीट करने के लिए भी कंपनी को हम ऑल्टर ऑप्शन पे ही जाएंगे, कंपनी की पूरी इंफॉर्मेशन देखेंगे और फिर इस कमांड को थोड़ा सा याद रखना है। मैं इसको रेड में हाईलाइट कर देता हूं। It is alt plus D. Delete के लिए शॉर्ट फॉर्म बनाई है इन्होंने, ऑल्ट प्लस डी। ये आपने प्रेस करना है और दो बार Tally पूछेगा कर दूं कर दूं <laughs> अगर आप बोलते हैं हाँ भैया कर दे बंद इसको, देन आप डिलीट कर पाएंगे। अब जैसे मैंने एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन बना दिया कि आप एबीसी ट्रेडर्स, मेहनत करके बनाई थी कंपनी, लेकिन चलो प्रैक्टिस करनी है कि भाई इसको डिलीट कर दो। ओके, तो पहले हमने कंपनी सेलेक्ट करनी है। हमने कौन सी कंपनी सेलेक्ट करनी है? बाय द वे सबसे ऊपर है अल्फाबेटिकली एबीसी ट्रेडर्स, इसी को हमने डिलीट करना है, राइट। अब हमने ऑल्टर ऑप्शन प्रेस किया, एबीसी एंटरप्राइज, एबीसी ट्रेडर्स के ऑप्शन हमारे सामने खुल गए। ठीक है, वही प्रोसेस है जो मैंने ऑल्टर, अब मैं इसको ऑल्टर भी कर सकता था लेकिन मुझे अभी ऑल्टर नहीं करना है, मुझे क्या करना है, डिलीट। तो डिलीट करने के लिए मैंने क्या बताया था, ऑल्ट प्लस डी। फिर वो दो बार पूछेगा आपसे श्योर श्योर, तब आपने बोलना यस। तो ऑल्ट एफ थ्री और ऑल्टर ऑप्शन यूज करके हम कंपनी की इंफॉर्मेशन खोलते हैं डिलीट करने के लिए भी, और फिर डिलीट करते हैं। So let's go to that. अब ये एबीसी ट्रेडर्स मेरा खुला हुआ है और मुझे इसको डिलीट करना है। तो जैसे मैंने क्या आपसे कमांड बताई थी, ऑल्ट प्लस डी। अब ये मैंने जैसे ही दबाया है अपने लैपटॉप पर ऑल्ट प्लस डी, तो ये एकदम आ रहा है डिलीट येस और नो। यही मैंने टाइप करके भी आपको दिया हुआ है, डिलीट येस और नो। ऑब्वियसली जब हम डिलीट करना चाहते हैं तो मैं येस का सिर्फ वाई प्रेस करूंगा, वो एकदम से नहीं कर रहा है, आपको दोबारा पूछ रहा है। कई बार गलती से भी हो जाता है हमसे ये काम। तो आर यू श्योर कि भाई आफ्टर ऑल एक कंपनी डिलीट करना बड़ी बात होती है, हो सकता है उसमें दुनिया भर के अपने वाउचर्स एंटर कर रखे हों, लेजर्स क्रिएट किए हों, तो एक बार वो पूरा श्योर होना चाह रहा है। So are you sure, but as we have to practice तो वी आर श्योर। अब हम बाद में इसको चेक भी करेंगे कि हमारे जो लेफ्ट पैन है उसमें से ये एबीसी ट्रेडर्स खत्म हो जाएगी। तो मैंने अगेन किया यस, अब ये कंपनी जो है हमारी ख़त्म हो चुकी है। अब अगर मैं सिलेक्ट कंपनी के ऑप्शन पे जाऊं, है ना, तो मैं देखूंगा कि मेरे को दो ही कंपनियां नज़र आ रही हैं, Neeraj Gupta traders and X Y Z enterprises. वो जो एबीसी ट्रेडर्स थी वो अब डिलीट हो गई परमानेंटली, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही। अब आगे आगे आप देखते जाइए और मुझे उम्मीद है कि आप अगर थोड़ी प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो Tally सीखना आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और ईजी लग रहा होगा। Thank you.